इस वक्त की बड़ी खबर, Jitan Ram Manjhi ही बिहार के मुख्यमंत्री रहेंगे या Nitish Kumar एक बार फिर बिहार की कमान संभालेंगे, इस बात का फैसला आपसे कुछ ही घंटे बाद हो जाएगा। इस वक्त मुख्यमंत्री मांझी गवर्नर से मिलने राजभवन गए हैं। करीब सवा ग्यारह बजे राज्यपाल का अभिभाषण होगा। मांझी सरकार को आज विधानसभा में अपना बहुमत साबित करना है। बीजेपी ने मांझी को समर्थन देने का फैसला किया है। पार्टी ने व्हिप जारी कर अपने विधायकों को मांझी के विश्वास मत के पक्ष में वोट करने को कहा है, लेकिन बीजेपी के समर्थन के बावजूद मांझी की नैया पार लगना मुश्किल लग रहा है। विधानसभा के मौजूदा अंकगणित के हिसाब से Nitish Kumar का पलड़ा भारी लग रहा है। और बिहार की राजनीति पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रामकृपाल सिंह और प्रदीप सिंह हैं। हम अपने मेहमानों से बात करें। इसके अलावा बता दें, पटना से नीतीश चंद्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले हम नीतीश के पास चलते हैं। नीतीश, फिलहाल इस वक्त क्या बड़ी खबर सामने आ रही है और इस बीच राज्यपाल से मुलाकात क्या मायने रखती है?
देखिए सुरभि, अभी थोड़ी देर में यहाँ पर राज्यपाल पहुंचेंगे और यहाँ तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। सबसे पहले गार्ड ऑफ ऑनर होगा और इस दौरान जो जेडीयू के यानी नीतीश कैंप के जो विधायक हैं वो सारे विधायक यहाँ पर जमा हो चुके हैं, काली पट्टी बांध रखी है। लेकिन इस बीच एक खबर आई है कि मांझी राजभवन पहुंचे हैं।
हम्म।
कई तरह की चर्चाएं हैं, अभी अंतिम रूप से कोई खबर सामने नहीं आ पाई है, लेकिन मांझी का राजभवन जाना अभी आ, कुछ सवाल जरूर मन में खड़े कर रहा है, क्योंकि इस तरह की कोई शिष्टाचार भेंट भी पहले नहीं होती है बजट सत्र के ठीक।
चलिए, जो खबरें आ रही हैं उस बारे में और बातचीत करने के लिए, उस बारे में और डिटेल के साथ हमारे संवाददाता प्रशांत भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। प्रशांत, मांझी के इस्तीफा देने की भी खबर आ रही है, इस बारे में क्या डिटेल आपके पास?
बिल्कुल सही खबर है ये कि मांझी वहाँ राजभवन पहुंचे, दस बजकर बीस मिनट पर उनको विधानसभा की कार्रवाई विधानसभा जाना था, लेकिन वो ठीक दस बजकर दस मिनट पर राजभवन पहुंच गए और उनके साथ कोई भी अधिकारी नहीं गया है, सारे अधिकारी यहाँ पहुंच गए हैं विधानसभा, इसलिए वो सीधे गए हैं। और जैसी खबरें आ रही हैं राजभवन सूत्रों के हिसाब से वहां पर मांझी अपना इस्तीफा भी सौंप सकते हैं।
जी, लेकिन इस बीच जो बदलते समीकरणों की लगातार हम बात कर रहे थे, ऐसे में कितना असर होगा उनके इस्तीफे के बाद?
उनका अगर इस्तीफा हो जाता है राज्यपाल तो स्वीकार कर लेंगे। हालांकि आज विधानसभा था, आज अगर उनको अगर इस्तीफा ही देने की बात थी तो उनको चाहिए था कि वो पहले ही इन सब बातों को ध्यान में रखें। जिस तरह से यहाँ पर विधायकों को मिलाने, जोड़ने, तोड़ने की जितनी घटनाएं हुई, उसके बाद आप जो विधानसभा की स्थिति है, सारे लोग इंतजार में है कि मुख्यमंत्री आते हैं या नहीं आते हैं या उनके इस्तीफे की खबर आती है।
बिल्कुल जी, चलिए, वरिष्ठ पत्रकार प्रदीप सिंह इस वक्त हमारे साथ है। प्रदीप जी, इस वक्त लिया गया ये फैसला आखिर किस तरह से हालात को बदल सकता है?
देखिए, अभी जो विधानसभा की स्थिति है उसमें 233 विधायक हैं, चार पर वोट देने पर रोक लगा दी है हाई कोर्ट ने, दो सौ उनतीस की संख्या होती है इफेक्टिव, उसमें 115 विधायक चाहिए, सत्तासी बीजेपी के पास हैं, तो 28 विधायकों का अगर Jitan Ram Manjhi इंतजाम कर पाते हैं, समर्थन जुटा पाते हैं, तो बहुमत साबित कर सकते हैं।
हम्म हम्म
अगर उनको लगा होगा कि 28 नहीं हो रहे हैं किसी तरह से, तो ट्रस्ट वोट होगा, तो उसमें भी हारना था, तो ये हो सकता है उससे पहले गवर्नर के पास गए हों अपना इस्तीफा देने के लिए। तो ऐस-, ऐसे में मुझे लगता है कि अगर वो इस्तीफा दे देते हैं तो Nitish Kumar के मुख्यमंत्री बनने का रास्ता साफ हो जाएगा, क्योंकि एक तरह से वे स्वीकार कर रहे हैं कि उनके पास बहुमत नहीं है, और बहुमत नहीं है तो जो दावा करेगा बहुमत का उसको गव-, राज्यपाल को कायदे से अवसर देना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का के जजमेंट है इस बारे में, सरकारिया कमीशन की, की जो की रिकमेंडेशंस हैं उनके हिसाब से बहुमत का फैसला राजभवन की बजाय सदन में होना चाहिए।
हम्म
तो मुझे लगता है कि Nitish Kumar के मुख्यमंत्री बनने का रास्ता साफ हो जाएगा अगर Jitan Ram Manjhi इस्तीफा दे देते हैं अभी।
हम्म जी, संविधान विशेषज्ञ सुभाष कश्यप भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुभाष जी, इस वक्त राज्यपाल से मुलाकात करने के लिए भले ही यहाँ पर पहुंचे और खबरें फिलहाल यही आ रही हैं कि आखिर इस्तीफा दिया जा, जा सकता है मांझी की तरफ से, हालांकि पुष्टि अभी इसकी नहीं की गई है, लेकिन इस बीच हम आपसे यही समझना चाहेंगे कि आखिर कितना ज्यादा असर हो सकता है और आपको लगता है जहां तक समर्थन और बहुमत साबित करने की बात है इसका सबसे अहम असर इस पर भी होगा?
देखिए, अभी तो अटकलें ही हैं, लेकिन अगर वो इस्तीफा दे देते हैं तो समस्या तो बहुत कुछ सुलझ जाएगी।
बिल्कुल। हम्म
फिर वो सदन में आकर अपना भाषण देंगे और कहेंगे मैंने राज्यपाल को इस्तीफा दे दिया है, जैसा चौधरी चरण सिंह ने यहाँ पर किया था लोकसभा में आकर। उन्होंने जब उनके ऊपर नो कॉन्फिडेंस मोशन आना था तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया राष्ट्रपति को और सदन में आकर ये घोषणा कर दी कि मैंने इस्तीफा दे दिया है।
जी, लेकिन इस बीच हमारे साथ हमारे साथ इस वक्त वरिष्ठ पत्रकार रामकृपाल सिंह भी हैं। रामकृपाल जी, आंकड़ों की जहां तक हम अंक गणित की लगातार बात करते आ रहे हैं, सब कुछ यहां पर नीतीश के पक्ष में ही नजर आ रहा है। इस बीच यहां जो तस्वीरें हमारे पास आ रही हैं उसमें विरोध प्रदर्शन भी किया जा रहा है इस वक्त सदन के बाहर, तो आपको लगता है कहीं ना कहीं अभी फिलहाल जो फैसले लिए जा रहे हैं वो सबसे ज्यादा मायने रखते हैं, क्योंकि अगर आंकड़ों की बात करें तो सब कुछ अभी तक नीतीश के ही पक्ष में है?
देखिए, नीतीश के पक्ष में था, है और आगे भी रहेगा।
हम्म
ये जो सारा सब कुछ आज का खेल हो रहा है ये नवंबर के लिए है।
जी।
आज कौन हारता है कौन जीतता है ये महत्वपूर्ण नहीं है।
हम्म
और जाहिर सी बात है कि उसमें तो आज मांझी को हारना ही था।
हम्म
वो हारने से पहले हार मान लेते हैं या सदन में एक तरह से जैसे शहीदी बनना चाहते थे, भाषण उनका कब होता इस पर डिपेंड करता था, हारने के बाद भाषण देते या इस्तीफा दे के भाषण देंगे।
जी।
तो सीधी बात यह है कि बिहार की राजनीति में लॉन्ग टर्म बहुत सारी पार्टी, चाहे वो भाजपा भी हो, और खुद वो देख रही है कि भाई अभी छः महीने बाद जो चुनाव होंगे, ऐसी कोई भूमिका मत निभाओ कि छः महीने चुनाव में आपको खामियाजा भुगतना पड़े।
हम्म।
तो आज का जो भी होगा, जो एक जनता दल को एक जो घाव देने था,
चलिए इस बीच आपको यहाँ पर रोकना चाहेंगे रामकृपाल जी। बड़ी खबर और अहम खबर इस वक्त की, Jitan Ram Manjhi ने अब इस्तीफा दे दिया है। और जैसा कि India TV आपको बता रहा था, राज्यपाल से राजभवन में मुलाकात करने के लिए इस वक्त Jitan Ram Manjhi पहुंचे थे।
हाँ।
और फिलहाल इस वक्त की जो बड़ी खबर, विश्वास से पहले सीएम मांझी ने अपना इस्तीफा पेश कर दिया है। Jitan Ram Manjhi की तरफ से यह इस्तीफा दिया जा चुका है। इस वक्त की सबसे महत्वपूर्ण और बड़ी खबर, जैसा कि India TV लगातार आपको बता रहा है, विधानसभा की कार्रवाई के दौरान हालांकि ये देखना जरूर था कि आखिर किस तरह से आ, समर्थन की बात पेश की जाती, विश्वासमत पेश किया जाता मांझी की तरफ से, लेकिन इस बीच सबसे अहम खबर, विश्वासमत से पहले इस्तीफा दिया जा चुका है। नीतीश India TV संवाददाता इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नीतीश, क्या खबर इस बारे में?
सुरभि, ये अब साफ हो गया है कि Jitan Ram Manjhi ने इस्तीफा दे दिया है और आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ एक तरह से जश्न की शुरुआत भी हो गई है। नीतीश कैंप के जो विधायक हैं वो जश्न यहाँ मना रहे हैं। Jitan Ram Manjhi को यह साफ तौर पर लग गया था कि जेडीयू के जो विधायक को तोड़ने की कोशिश हो रही थी, चूंकि उसमें कामयाब नहीं हुए थे और इसलिए ये फैसला ले लिया गया है। Jitan Ram Manjhi ने इस्तीफा दे दिया है। एक बड़ी खबर अभी अचानक, क्योंकि अभी राजभवन में अभी राजभवन वो पहुंचे थे और उसके बाद ये खबर आई। विधानसभा में शक्ति परीक्षण की बात थी, सारी तैयारियां यहाँ पर हो चुकी थी, लेकिन इससे पहले जब ये बिल्कुल साफ हो गया कि नीतीश कैंप के विधायक नहीं टूट रहे हैं, ये भी साफ हो गया कि सरकार बचाना मुश्किल होगा, तो ऐसे में मांझी कैंप ने यह फैसला लिया कि इस्तीफा दे देना ही बेहतर है। और जाहिर है इसके पीछे भी एक रणनीति रही होगी, कहीं ना कहीं जो एक दलितों के बीच सहानुभूति पाने की कोशिश होगी, उसको ध्यान में रखकर ये सब कुछ किया गया होगा। और थोड़ी देर में वो प्रेस से भी बात करेंगे Jitan Ram Manjhi और शायद तब अपनी पूरी बात रखेंगे। सुरभि,
तो अब यहां पर साफ है कि अब राज्यपाल सीधे नीतीश को सरकार बनाने के लिए बुला सकते हैं।
बिल्कुल सुरभि, अब इसके बाद राज्यपाल के सामने यही विकल्प बना है, बचा है कि वो Nitish Kumar को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करें और फिर उनको बहुमत साबित करने के लिए कुछ वक्त दें। और जाहिर है Nitish Kumar के साथ जो संख्या बल है वो है। और जिस तरह से ये खबरें आई है सुरभि, यहाँ जितने भी नीतीश कैंप के विधायक हैं वो काफ़ी खुश हैं और उन्हें लग रहा है कि अब इसकी नौबत भी नहीं आई, तो निश्चित रूप से नीतीश कैंप के लिए एक बड़ी जीत है। और वहीं दूसरी तरफ मांझी कैंप ने एक रणनीति के तहत यह फैसला लिया कि चूंकि विधायक नहीं टूट सके हैं, और दूसरी बात यह भी संभव है कि बीजेपी भी इस फैसले में जरूर साथ रही होगी, क्योंकि ये नौबत ना आए, बीजेपी को वोट करने की नौबत ना आए, बीजेपी इससे बचना चाहती होगी। और यही कारण है कि बीजेपी ने शुरू से ही मांझी का समर्थन जरूर दिखाया, लेकिन इस हद तक समर्थन नहीं कि वो आ, आ, सदन के पटल पर वोटिंग करने की नौबत आए। आप लोग के लिए एक बड़ी जीत है।
बहुत बड़ी जीत है और ये साइन अब हो जाएगा। अब तो जो है सो नीतीश जी मुख्यमंत्री होंगे।
और क्या, ये तो बहुत बड़ी जीत है। राहुल, सोनिया, नीतीश जी, लालू जी, सबकी जीत है ये।
वजह ये रही कि चूंकि टूट नहीं हो सकी आपके खेमे में,
कोई टूट नहीं हो सकी, वो तो देख लिया, सारा दुनिया देख लिया, सब इंटैक्ट है, अभी भी सारे लोग बैठे हुए हैं।
तो अब Nitish Kumar मुख्यमंत्री बनेंगे, रास्ता साफ।
निश्चित निश्चित रूप से Nitish Kumar जी ही मुख्यमंत्री होंगे।
तो सुरभि, अब बिल्कुल तस्वीर साफ हो चुकी है, Jitan Ram Manjhi ने इस्तीफा दे दिया है, नीतीश कैंप में खुशी की लहर है और अब सबकी नजर इस बात पर कि आखिर राज्यपाल आगे क्या करते हैं, Nitish Kumar को कब सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करते हैं।
रामकृपाल जी, यही हम आपसे अब आगे भी जानना चाहेंगे कि आखिर अब सारा अहम फैसला राज्यपाल की तरफ से लिया जाना है।
सुरभि,
हालांकि बहुमत की जहां तक विश्वास मत की बात है रही है, नीतीश खेमे की तरफ से हर बार ये 130 विधायकों के समर्थन का दावा जरूर किया गया है, लेकिन अब राज्यपाल की तरफ से क्या कड़े कदम और क्या अहम फैसला लिया जाता है, इस बारे में आपसे हम चर्चा करेंगे।
सबसे बड़ी खबर पटना से आ रही है। Jitan Ram Manjhi बिहार के मुख्यमंत्री ने इस्तीफा दे दिया है। सदन में अपनी शक्ति प्रदर्शन से पहले ही Jitan Ram Manjhi ने इस्तीफा दे दिया है, राज्यपाल को इस्तीफा भेज दिया है। सुबह से एक खबर आ रही थी कि Jitan Ram Manjhi सदन में अपनी बात रखने के बाद इस्तीफा दे सकते हैं। कई दिनों से ये नाटकीय राजनीतिक घटनाक्रम पटना में चल रहा था, जिसमें अंदाजा लगाया जा रहा था कि सदन में हो सकता है शक्ति परीक्षण हो। नीतीश खेमे का दावा था कि 130 विधायक उनके साथ है, जबकि Jitan Ram Manjhi बीते एक हफ्ते से लगातार कह रहे थे कि सदन में नीतीश खेमे को शिकस्त दे पाएंगे, लेकिन अभी नाटकीय घटनाक्रम में अचानक Jitan Ram Manjhi ने सदन में बहुमत साबित करने से पहले या विश्वास मत से पहले Jitan Ram Manjhi ने इस्तीफा दे दिया। हमारे साथ पटना से नीतीश चंद्रा हमारे संवाददाता। नीतीश, जो लगातार बात आ रही थी कि Jitan Ram Manjhi हो सकता है सदन में अपनी बात रखे, सदन में एक स्थिति आ सकती है जब विश्वास मत पर वोटिंग हो, गुप्त मतदान की बात करते रहे, फिर अचानक उन्होंने इस्तीफा कैसे दे दिया पहले ही?
देखिए अजीत जी, पूरी रात कोशिश होती रही। मांझी कैंप को ये उम्मीद थी कि जब बीजेपी के समर्थन की बात आएगी तब जेडीयू के ऐसे विधायक, नीतीश के ऐसे विधायक सामने आ सकते हैं जो मांझी के साथ आना चाहते हैं या जो मंत्री पद चाहते हैं, ये भरोसा था और इसको लेकर ही लगातार कोशिशें चलती रही। कल रात मेरी जानकारी के अनुसार करीब 50 से 60 गाड़ियां मांझी कैंप की तरफ से विधायकों के आसपास घूमती रही, लेकिन दूसरी तरफ नीतीश कैंप के जो लोग थे उन्होंने भी अपनी कई गाड़ियां लगा रखी थी और पूरी रात ये गाड़ियां दौड़ती रहीं कि कहीं कोई विधायक टूट तो नहीं रहा है।
नहीं, गाड़ियां दौड़ती रही या उसमें विधायक इधर उधर जाते रहे?
और सुबह जब ये तस्वीर साफ हुई कि
गाड़ियां दौड़ने का मतलब समझा नहीं, थोड़ा समझाइए खुल के नीतीश।
अजीत जी, गाड़ियां दौड़ने का मतलब ये है कि मांझी कैंप की ये कोशिश थी कि हम किसी भी तरह से नीतीश कैंप के विधायकों तक पहुंचें और उन तक अपनी बात पहुंचाएं, उन्हें अपने पक्ष में लाने की कोशिश करें। और दूसरी तरफ जो नीतीश कैंप था उसकी कोशिश थी कि कहीं कोई मांझी कैंप का आदमी जा तो नहीं रहा है, कहीं कोई हमारा विधायक टूट तो नहीं रहा है, इनके आवास पर नजर रखी जाए, तो यह कोशिशें चलती रही।
जी। नीतीश आप हमारे साथ बने रहिए जरा। सुभाष कश्यप से नीतीश ब्रेक के बाद वापस लौटते हैं और सुभाष कश्यप से ये जानना बहुत अहम होगा कि अब क्या होगा सदन में, क्योंकि पहले नेता विपक्ष के लिए एक तरह से मान्यता मिली। नीतीश खेमे की मांग थी कि चूंकि वो अपनी ही सरकार के मुखिया जिन्हें नियुक्त किया था Jitan Ram Manjhi को, उन्हें हटाना चाहते थे, इसलिए उन्हें नेता विपक्ष की कुर्सी दी जाए। कुर्सी दी भी गई, लेकिन अब Jitan Ram Manjhi ने सदन में बहुमत साबित करने से पहले इस्तीफा दे दिया। अब क्या होगा?